Good morning everyone. Continuing with our topic, uh, calculation of new profit sharing ratio, calculation of sacrificing ratio, ये हम डिस्कस कर चुके थे। नेक्स्ट जो आता है that is accounting treatment of goodwill. Goodwill क्या होती है? गुडविल होती है कि जो नाम बिजनेस ने कमाया है और जिसकी वजह से बिजनेस को नॉर्मल प्रॉफिट से ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट बिजनेस को हो रहा है उसी को हम गुडविल कह रहे हैं। एक फॉर एग्जांपल एक शॉप है, वो बहुत ज़्यादा फेमस है, वो बहुत ज़्यादा फेमस होने की वजह से जो भी कस्टमर है वो उसी शॉप पे जाता है जो प्रोडक्ट है उसको खरीदने। तो अब जस्ट because of वो फेमस है उसकी वजह से जो एज कंपेयर टू दूसरी शॉप जो है जो उतनी फेमस नहीं है, वो जो प्रॉफिट अर्न कर रही है उससे ज़्यादा प्रॉफिट वो शॉप अर्न कर रही है जो ज़्यादा फेमस है। तो वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा रही है अपने उस फेमस होने की वजह से, अपने उस नाम की वजह से, उसे हम गुडविल कह रहे हैं। और वो जो गुडविल है आपको, वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट दे रही है, वो जो आपने अर्न की है, वो अर्न करने में आपको बहुत टाइम लगता है। आप एकदम से आपने बिजनेस खोला तो एकदम से आपके पास गुडविल नहीं होती है। आप थोड़े टाइम पीरियड के लिए अपने बिजनेस को रन करते हो, अपनी पूरी मेहनत लगाते हैं पार्टनर्स, फिर बिजनेस की एक रेपुटेशन क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से उसे वो एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिलता है, उसे हम गुडविल कहते हैं। अब इसमें ये चीज़ देखिए कि अगर नया जो पार्टनर है आप उसको एडमिट कर रहे हैं एट प्रेजेंट, आपने जब उसको एडमिट किया तो आपने उसे प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में हिस्सा उसका दे दिया। जब आप प्रॉफिट कमाएंगे तो उस प्रॉफिट में जो एक कुछ प्रॉफिट का हिस्सा होगा वो इस वजह से भी होगा जो आपने गुडविल कमाई थी उसकी वजह से, जो आपको प्रॉफिट फ्यूचर में होगा, जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट आपको होगा उसमें कुछ जो कंट्रीब्यूशन है वो आपकी गुडविल का भी होगा। लेकिन उस कंट्रीब्यूशन पे, मतलब वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है जो आपको गुडविल की वजह से मिल रहा है, उस पे हक किसका है?
उस पे हक है पुराने पार्टनर्स का। नया पार्टनर तो अभी अभी आया है, उसने तो उस गुडविल में कुछ कंट्रीब्यूट किया ही नहीं तो उसका तो उस गुडविल पे कोई भी हक बनता ही नहीं है। लेकिन जब आपने उसे एंटर किया तो आपने तो उसको एग्री कर दिया कि आगे जो भी फ्यूचर प्रॉफिट होंगे उसमें आपको इतना परसेंट शेयर मिलेगा। तो इसका मतलब कि जो नया पार्टनर जब आपने एंटर किया उसे शेयर के लिए जो भी आप उसे दे रहे हैं तो जब वो आगे फ्यूचर में जो प्रॉफिट हो रहा है गुडविल की वजह से उसको शेयर करेगा, जिसमें उसकी कोई भी मेहनत नहीं है। तो जो पुराने पार्टनर्स हैं, जब उसको एडमिट कर रहे हैं तो वो उससे क्या कहेंगे कि आप हमारी मेहनत का जो फल है वो आगे शेयर करने वाले हो। तो उसके लिए आप हमें अभी से कंपनसेट करो। हमारी जो वैल्यू ऑफ़ गुडविल जिसमें आप पार्टिसिपेट करोगे फ्यूचर में, जिसमें आपका अभी तक कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, उसके लिए आपको हमें कंपनसेट करना पड़ेगा अभी। तो जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ़ गुडविल है, उसमें इसी चीज़ की जो अकाउंटिंग है, की जाती है कि जो नया पार्टनर है, वो जितना परसेंट शेयर वो लेगा गुडविल से जो प्रॉफिट हुआ उसमें, उसके अकॉर्डिंग वो कंपनसेट करेगा जो ऑलरेडी आपके ओल्ड पार्टनर्स हैं उनको। तो जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ़ गुडविल है, उसमें हम इस चीज़ की ट्रीटमेंट करते हैं। और ये एडमिशन के टाइम पे भी होगा, ये रिटायरमेंट के टाइम पे भी होगा। एडमिशन हुआ तो नया पार्टनर आया, उसने कंपनसेट करना है जो आपके ओल्ड पार्टनर्स हैं उनको। जो पुराना पार्टनर है at the time of retirement या पार्टनर की डेथ जब हो रही है तो जब वो पार्टनर बिज़नेस को पार्टनरशिप को छोड़ के जा रहा है, वो पार्टनर बेशक पार्टनरशिप को छोड़ के चला गया, लेकिन उसने अपनी मेहनत से जो गुडविल बिज़नेस के लिए कमाई, उसका जो बेनिफिट है आपको आगे आने वाले ईयर्स में भी मिलेगा, उसके जाने के बाद भी। तो आगे आने वाले ईयर्स में जो आप उसकी मेहनत का फल शेयर करने वाले हैं, जो आपके रिमेनिंग पार्टनर्स रह जाते हैं, जब आपका कोई पार्टनर रिटायर हो गया तो जो बाकी बचे पार्टनर रह जाते हैं, वो उसकी मेहनत का फल जो है, वो आगे फ्यूचर पीरियड्स में शेयर करेंगे। तो जो पार्टनर जा रहा है, उसके लिए उसे उस टाइम पे कंपनसेट करना पड़ेगा कि आपका जो शेयर है, आपके जो कंट्रीब्यूशन था गुडविल में, उसका जो बेनिफिट है फ्यूचर में हम लेंगे तो जितना बेनिफिट हम फ्यूचर में लेने वाले हैं, उसके अकॉर्डिंग वैल्यू वैल्यू करके गुडविल की हम आपको अभी उसके लिए कंपनसेट कर देते हैं। तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ़ गुडविल में इस कंसेप्ट के ऊपर जो है वो ट्रीटमेंट होता है गुडविल का। नेक्स्ट आता है adjustment of joint life policy. आपने पार्टनर के लिए पॉलिसी ली तो अगर किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उस केस में सरेंडर वैल्यू जो है आपकी आएगी और वो सभी पार्टनर्स में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। इस टॉपिक को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हमारे लास्ट चैप्टर में। तो जॉइंट लाइफ पॉलिसी में नया पार्टनर आएगा तो उसके लिए भी आपको पॉलिसी लेनी पड़ेगी और अगर रिटायरमेंट हो रही है तो पार्टनर छोड़ के जा रहा है आपको, चला गया है, पार्टनरशिप से अलग हो गया है तो उस डेथ हो गई है अगर उसकी तो उस केस में भी जो पॉलिसी है वो सरेंडर होगी और उसकी जो वैल्यू है वो डिस्ट्रीब्यूट होगी। The next is revaluation of assets and liabilities. अब इसमें क्या है, जब दो पार्टनर्स, ओरिजिनल जो पार्टनरशिप थी, उन्होंने पार्टनरशिप शुरू की, बिजनेस को रन किया, कुछ एसेट्स कमाई और एसेट को बुक वैल्यू पे आप बुक्स में लिखते हुए आ रहे हैं। उसके बाद थोड़े टाइम पीरियड के बाद जब आपने नए पार्टनर को एडमिट किया तो जो आपकी एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ की वैल्यू थी उस टाइम पे, जिस डेट को आपने नए पार्टनर को एडमिट किया, उनकी उतनी वैल्यू नहीं थी जितनी वैल्यू पे आपने उनको परचेज किया था। हो सकता है कुछ की वैल्यू इंक्रीज हुई हो एसेट्स की, लायबिलिटीज़ की, और कुछ जो एसेट्स और लायबिलिटीज़ हैं उनकी वैल्यू डिक्रीज हुई हो, जो एक्चुअल में वैल्यू एग्जिस्ट एट प्रेजेंट कर रही होगी उस टाइम पे। तो उसका जो भी प्रॉफिट और लॉस निकल के आता है कि उस टाइम पे बिजनेस की जो एसेट एंड लायबिलिटीज़ है उसकी एक्चुअल वैल्यूज एट प्रेजेंट कितनी है, उसमें कितना जब हमने खरीदा था और जो आज उसकी वैल्यू है उसमें कितना इंक्रीज डिक्रीज हुआ है, उसके बाद जो प्रॉफिट और लॉस निकल के आता है उस पे हक होता है सिर्फ और सिर्फ पुराने पार्टनर्स का, चाहे वो प्रॉफिट है चाहे वो लॉस है, उसके ऊपर जो हक बनता है वो बनता है सिर्फ पुराने पार्टनर्स का। नए पार्टनर का उसमें कोई भी लेना देना नहीं होता, क्योंकि जब उसने पार्टनरशिप में एंटर किया उसके पहले की वो एसेट्स और लायबिलिटीज हैं।
तो उसका रिवैल्यूएशन हमें करना पड़ता है और उसकी ट्रीटमेंट हमें करनी पड़ती है। Then next is your division of undistributed profit. आप बिजनेस चलाते आ रहे हो, ओरिजिनल पार्टनरशिप में जो पार्टनर थे बिजनेस चलाते आ रहे हैं, उन्होंने कुछ प्रॉफिट अर्न किए, लेकिन उन्होंने वो प्रॉफिट अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए, चाहे वो प्रॉफिट थे चाहे वो लॉसेस थे, वो उन्होंने अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए। जब नए पार्टनर को आप लेके आए तो उस टाइम पे आपको वो सारे जो प्रॉफिट थे, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट और लॉसेस, वो उस टाइम पे आपको डिस्ट्रीब्यूट करने पड़ेंगे, क्योंकि उन पे हक सिर्फ पुराने पार्टनर्स का है, नए पार्टनर का उससे कोई लेना देना नहीं है। The next is adjustment of partners capital account. अब इसमें क्या होता है, जब आप नए पार्टनर को लेके आ रहे हो तो ये सारी चीज़ों की एडजस्टमेंट करने के बाद, जो हमने वन टू सिक्स ये पॉइंट्स किए हैं, इन सारी चीज़ों को एडजस्टमेंट करने के बाद जो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स हैं, जो ओल्ड पार्टनर्स हैं, उनकी जो कैपिटल अकाउंट होगा उनका, उसमें कुछ ऐड हुआ कुछ लेस हुआ तो उनकी कैपिटल अकाउंट्स का बैलेंस आ जाता है। जब आप नए पार्टनर को लेके आ रहे हो तो जितने परसेंट ऑफ शेयर के लिए आ रहा है उसके अकॉर्डिंग वो कैपिटल लेके आ रहा है, तो आपकी नई प्रॉफिट शेयरिंग रेशो उस टाइम पे बन रही है। तो नई प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के अकॉर्डिंग ही जो हर एक पार्टनर है उसकी नई कैपिटल डिसाइड होगी कि बिजनेस में उसकी कितनी कैपिटल रहेगी। तो बिजनेस में न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के अकॉर्डिंग जितनी भी हर एक पार्टनर की कैपिटल बनेगी उसे बिजनेस में उतनी कैपिटल कंट्रीब्यूट करनी पड़ेगी। अब नया पार्टनर तो अपनी कैपिटल लेके आ रहा है, लेकिन जो पुराने पार्टनर्स हैं उनकी ऑलरेडी बिजनेस में कैपिटल है। तो जब हमने ये सारी वन टू सिक्स तक की जो भी एडजस्टमेंट है ये सारी कर दी, उसके बाद जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में शो हो रहा है कि पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट में कितना अमाउंट एग्जिस्ट करता है, उसे हम कंपेयर करेंगे उस अमाउंट ऑफ कैपिटल से जो नई प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के अकॉर्डिंग सभी पार्टनर्स की होनी चाहिए। अगर जो पुराने पार्टनर्स हैं उनकी जो, जो नई कैपिटल है, सपोज मैं कहती हूँ कि तीन लाख निकल के आती है कि उसकी जो नई कैपिटल है वो तीन लाख होनी चाहिए, लेकिन जो पुरानी उसकी कैपिटल है, जब हमने इन सब चीज़ों की एडजस्टमेंट कर ली, उसके कैपिटल अकाउंट में बन रहा है थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो फिफ्टी थाउजेंड जो है वो जो पुराना पार्टनर है वो बिजनेस से निकाल लेगा, उसको दे दिया जाएगा। अगर वो ज़्यादा है, ज़्यादा का केस हमने कर लिया कि थ्री फिफ्टी ऑलरेडी उसकी एग्जिस्ट कर रही है लेकिन होनी चाहिए थ्री लाख, तो वो फिफ्टी थाउजेंड निकाल लेगा। अगर कम है तो वो लेके आएगा।
अगर सपोज़ उसकी होनी चाहिए थ्री लाख लेकिन जो सभी एडजस्टमेंट के बाद उसकी बन रही है वो है टू फिफ्टी तो वो फिफ्टी थाउज़ेंड पार्टनरशिप में लेके आएगा। तो ये just adjustment of partner capital account में इस चीज़ की जो ट्रीटमेंट है वो की जाती है। अब ये सारी जो ट्रीटमेंट्स को हमने डिस्कस किया, यही सारी ट्रीटमेंट्स हम एडमिशन में देखते हैं, अकाउंटिंग इनके लिए कैसे करते हैं और यही सारी एडजस्टमेंट्स को हम देखते हैं रिटायरमेंट और डेथ ऑफ़ अ पार्टनर के केस में। जब हम वो चैप्टर करेंगे तो सेम चीज़ों की ट्रीटमेंट वहाँ पर हम देखेंगे किस तरीके से होगी। अब एक एक जो टॉपिक है हम उसे लेंगे और उसके अकॉर्डिंग देखेंगे कि किस रेशो में किसको कितना डिवाइड करना है हमने, किसको कितना देना है और किससे कितना लेना है पार्टनर से और कैसे हमें जो पूरा क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करना है। इसे हम कंटिन्यू करेंगे हमारे next lecture. Thank you so much.